बॉलिवुट के दबंग खान यानी सल्मान खान जो हमेशा से एक खबरों का कारण बने रहते हैं हाली में सल्मान की फिल्म रेस री इत के मौके पर रिलीज होने जा रही है जहां हर किसी को इस फिल्म का बेस सबरी से इंतिजार है तो वहीं सलमान ने इस फिल्म को लेकर कहीं खुलासे किये जहां सलमान ने कहा कि रेस ट्री आक्शन फिल्म तो है ही लेकिन इमोशन से भी भरी हुई है ये सिर्फ आक्शन फिल्म नहीं आप कह सकते म्यूजिकल कलेक्शन बिनोजा वाली ये फिल्म है आप सोच रहे होंगे कि कुछ और लेकिन आपको सच ये बता दे कि यहाँ पर काफी सारे ट्विस्ट और टर्न्स भी आपको देखने को मिलेंगे साथी साथ सलमान ने कहा कि रेस थ्री की खूबी ये है कि इसे तीन गुन बहतर बनाया गया है रमेश तुरानी इस फिल्म के मालिक है हमने इस बार डिस्ट्रिब्यूशन भी किया है फाइदा या नुकसान हमारा ही होगा मैं बिजनसमैन नहीं हूँ मुझे ज्यादा फाइदा समझ नहीं आता ये सिर्फ फिल्म मेरे रहने से ही बन पाती सहक अलकार राइटर डारेक्टर म्यूजिक के साथ साथ फैन्स की भी मौझूदगी जरूरी है अनुभव बेहत ही बड़िया था हम रेस फोर बनाने के बारे में भी सोच रहे हैं नेक्स नाइन न्यूज रूम के रिपोर्ट